मित्रों, जय माता दी। मित्रों, आज 4 अक्टूबर बुधवार का दिन है। ऐसे में कैसा रहने वाला है आज का दिन, मित्रों आपको बताएंगे। आज आपका लकी कलर, लकी नंबर कौन सा रहेगा, आपका भाग्य कैसा रहेगा, आपका दिनचर्या कैसा रहेगा, आपके जीवन में कौन सी बड़ी खुशखबरी आज के दिन दस्तक देंगी और किस प्रकार से जीवन में चल रही आर्थिक तंगियों से आप छुटकारा पा सकते हैं। कार्यक्षेत्र में व्यापार, व्यवसाय, लव लाइफ में आपको किस प्रकार से उन्नति मिलेगी, आपके लव लाइफ में किस प्रकार से सुधार होगा और किस प्रकार से आपको कार्यक्षेत्र में बड़ी खुशखबरी की प्राप्ति होंगी। जीवन साथी के साथ हो रहा विवाद किस प्रकार से दूर करेंगे, माता पिता से या घर परिवार में हो रही आपके खटपट को कैसे शांत कर सकते हैं और किस प्रकार से जीवन में तरक्की कर सकते हैं, दुश्मनों को कैसे आप चुनौती दे सकोगे और दुश्मनों पर कैसे विजय को हासिल कर सकते हैं, जो लोग आपसे जलते हैं उन पर किस प्रकार से आप कंट्रोल कर सकते हैं। मित्रों, इन सभी के बारे में आज आपको हम इस वीडियो में बताने वाले हैं। आपको बताएंगे सारी जानकारी विस्तार से, वीडियो को आखिर तक देखिएगा। उससे पहले वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें ताकि रोजाना राशिफल आपको समय से मिल सके और आप आने वाले दिनों को बेहतर बना सकें। तो मित्रों, सबसे पहले आज आपको बता दें कि आज चंद्रमा मेष राशि में रहेगा, जिसकी वजह से कार्यक्षेत्र में काफी बड़े परिवर्तन होने वाला है। वहीं इस समय राहु और केतु का वक्री होना भी आपको बड़ा धन लाभ करवाने वाला है। मित्रों, आज का राशिफल बहुत ही महत्वपूर्ण है, इसलिए बहुत ही ध्यान से वीडियो को देखें। आज का दिन आपके लिए खुशियों को लेकर आने वाला है, खुशियों से भरा रहने वाला है। कार्यक्षेत्र में आप अपनी मेहनत और लगन से अपनी एक अलग छवि, अलग जगह बना पाओगे, जिसमें आप कामयाब रहेंगे। आपको किसी लंबे समय से रुके हुए किसी काम को पूरा करने से मन प्रसन्न रहेगा और आज आपको खुशी मिलेगी। अगर आप किसी लंबे समय से किसी कार्य को कर रहे थे जो आपको काफ़ी लंबे तरीके से करना था या किसी को बहुत ही दिखाना था, तो उन कामों में आप सफलता को हासिल कर सकते हैं। आपके मन मर्जी आज कार्य होने वाले हैं। आप कुछ बात परिवार के सदस्यों के साथ साझा करेंगे। पारिवारिक स्थितियां आपकी सुधरेंगी और परिवार में अगर खटपट चल रहा है या आपके जीवन में किसी प्रकार का कोई मतभेद चल रहा है तो उनमें भी आपको इस समय सुधार देखने को मिलेगा। आज किसी यात्रा पर जाने की तैयारी कर रहे हैं तो आपको अपने कीमती सामानों की सुरक्षा करनी होगी, नहीं तो उनके चोरी या खोने का भय हो सकता है। इसलिए आपको इस समय बहुत ही सतर्क रहना होगा। इस ओर से भी सतर्क रहने की जरूरत होगी। मित्रों, अगर आप विरोधी हैं आपके कोई, अगर आपसे किसी प्रकार का कोई जलन की भाव रखता है तो विरोधियों के चालों को समझना होगा। विरोध क्या चाहते हैं, जो विरोधी हैं वो किस तरीके से आपके प्रति चाल को चल रहे हैं, उनका रवैया क्या है, उनको समझना होगा, नहीं तो आपकी समस्याएं हो सकती हैं। उनको समझिए और उनको मुंह तोड़ जवाब देने के लिए आप हमेशा एक्टिव रहिए। आज का दिन आपके लिए खर्च भरा रहने वाला है। आपके बढ़े हुए खर्च आपके लिए समस्या बन सकती है, जिन पर आपको लगाम लगानी होगी। क्यों लगानी होगी? क्योंकि अगर आपके खर्चे ज़्यादा रहेंगे तो आपके जीवन में इस समय खर्चों को लेकर थोड़ा सा मतभेद हो सकता है या पारिवारिक स्थितियां बिगड़ सकती हैं। खर्चों को लेकर आपको विशेष सतर्क रहना होगा। खर्चे आपके इस समय ज़्यादा हैं, इसलिए ज़्यादा खर्चों पर लगाम लगाना आपके लिए ज़रूरी होगा।
माताजी के स्वास्थ्य में अगर किसी प्रकार का कोई समस्या था, माताजी के स्वास्थ्य में अगर कोई बीमारी थी तो उनके स्वास्थ्य में इस समय सुधार देखने को मिलेगा और आप इस समय प्रसन्न रहेंगे। आप संतान की शिक्षा से आ रही सभी समस्याओं को लेकर उनके गुरुजनों से बात कर सकते हैं। संतान की अगर समस्या आ रही है किसी विषय में तो आप उनके जो शिक्षक हैं, उनके जो गुरु हैं, उनसे बातचीत कर सकते हैं, उनसे आपको सफलता मिलेगी। लेन देन के मामलों में स्पष्टता बनाए रखें। लेन देन में आप किसी प्रकार का कोई छूट पाट ना रखें, नहीं तो आपके इस समय जो जिससे आप लेन देन करोगे उससे आपके साथ मतभेद हो सकता है। इसलिए लेन देन में आपको स्पष्टता बनाए रखना होगा। साफ सुथरा शब्द में आप उनके साथ भी हिसाब करें और अपने साथ भी सूझबूझ से काम करें तो आपके लिए बेहतर होगा, नहीं तो आपको इस समय परेशानी हो सकती है। इसलिए आपको बहुत ही सावधानी और सतर्कता के साथ कार्य करना होगा। आपका कोई पुराना मामला आपके लिए सिरदर्द बन सकता है। अगर किसी प्रकार का कोई पुराना मामला है जिसे आप निपटाना चाहते हैं तो उनको जल्दी से जल्दी निपटा लें, नहीं तो वह आपके लिए सिरदर्द हो सकता है। मित्रों, आपको बताना चाहेंगे कि इस समय चंद्रमा का मेष राशि में होना आपके लिए बड़ी उपलब्धि को लेकर आने वाला है। बड़ी उपलब्धि आपको मिलने वाली है। आपको जॉब में बदलाव करने से बचना होगा। अगर आप जॉब को बदलाव करना चाहते हैं तो आपको उससे पहले उस जॉब की ओर ध्यान देना होगा जिन्हें आप भविष्य में करना चाहते हैं। अगर आप उसे प्राप्त कर लोगे तो आपको इस समय उनसे काफ़ी सकारात्मक परिवर्तन देखने को मिलेगा। नहीं तो अगर आप इस समय जॉब को अचानक ही बदलोगे तो आप इस समय बड़े ही मतभेद में पड़ सकते हैं, बड़े ही विपरीत स्थितियों में पड़ सकते हैं। इसलिए सावधान रहें, प्रतिस्पर्धा का भाव ना रखें, लोगों के प्रति दया का भाव बनाए रखें, लोगों के जितना हो सके मदद करने की अवश्य कोशिश करें। अपने बढ़ते हुए खर्चों पर नियंत्रण बनाए रखना आपके लिए जरूरी होगा। आवश्यक कार्य को आप गति देंगे, देने का प्रयास करेंगे। आवश्यक कार्य जो है वो आपके समय से पूर्ण होंगे। आर्थिक कामों पर राह मिलेगी, आगे बढ़ोगे, तरक्की करोगे और किसी नए वाहन को लेकर आप घर में आ सकते हैं, जिससे परिवार में खुशियां बनी रहेंगी। आप परिवार वालों को कोई सरप्राइज दे सकते हैं, किसी प्रकार की कोई नई खरीदारी कर सकते हैं, या ऐसा कहूं कि आप अगर लंबे समय से किसी चीज़ को लेने के लिए काफ़ी इच्छुक थे तो उनको ले सकते हैं, जिससे आपको प्रसन्नता मिलेगी। आप अपनी आय और व्यय में संतुलन बनाकर रखें। आपको आय और व्यय दोनों का समाधान करना होगा। आपके लिए आज का दिन बड़ों का सहयोग और सानिध्य भरपूर मात्रा में मिलेगा और आपके सभी सहयोगी आपका सहयोग करेंगे। बड़ों का सहयोग और सानिध्य आपके जीवन में सफलता दिलवाने वाला है। आप किसी बड़े लक्ष्य पर चलने के लिए आपको अनेकों मौके मिलेंगे और बड़े लक्ष्य को प्राप्त करना भी आपके लिए इस समय जरूरी होगा। यदि किसी यात्रा पर जाने की तैयारी कर रहे हैं तो उनमें भी आपको माता-पिता से पूछकर ही कार्य करना होगा, वही आपके लिए बेहतर होगा, अन्यथा आप इस समय परेशानी में पड़ सकते हैं।
आपको कोई बड़ा लक्ष्य मिलने वाला है। बड़े लक्ष्य की प्राप्ति करना आपके लिए जरूरी साबित होगा। शासन सत्ता का सहयोग आपको पूरा मिलेगा। शासन सत्ता का सहयोग मिलने से आपको लाभ भी मिलेगा और प्रसन्नता भी मिलेगी। आपको किसी बड़े पद की प्राप्ति होगी जिससे आप प्रसन्न होंगे और समाज के लोग भी आपका सहयोग करेंगे। और वही कई सारे ऐसे भी लोग हैं जिससे समाज के कई सारे लोग जलन की भाव रखते हैं। ऐसे में जलने वालों से आपको सतर्क रहना होगा। वहीं आप अपने कार्य को करते रहें, जलने वाले जलते ही रहेंगे। माता पिता से अगर आप किसी प्रकार का कोई वादा किए थे तो उन वादा को निभाने के लिए आपका समय आ चुका है। वादा निभाना आपके लिए ज़रूरी साबित होगा। आज का दिन आपके लिए भाग्य के दृष्टिकोण से उत्तम रहने वाला है। भाग्य आपका सहयोग करने वाला है। दीर्घकालीन योजनाओं में आप आगे बढ़ेंगे। जो लंबे समय की यात्राएं हैं, लंबे समय के कार्य हैं, उनको पूरा करने के लिए आप प्रयत्नशील रहोगे। पुण्य कार्य करने का मौका भी मिलेगा। आप किसी सत्संग भागवत में सहयोग कर सकते हैं, दान धर्म में सहयोग कर सकते हैं, जिससे आपको सुकून और शांति मिलेगी। आत्म आध्यात्मिकता का बल मिलेगा। अध्यात्म के प्रति जागरूकता बढ़ेगी। अध्यात्म के प्रति जागरूक बनोगे। यदि किसी काम को भाग्य के भरोसे किया जाए तो उस पर भी आपको अच्छा लाभ मिलेगा। अगर किसी काम को आप बहुत ही लंबे समय से कर रहे थे और उनमें अगर आपको सफलता नहीं मिल रही थी तो सफलता को पाने के लिए आपका समय इस समय अनुकूल है, परंतु आप जितना हद तक मेहनत हो सके वो करें और बाद बाकी आप भाग्य पर छोड़ दें, भगवान के भरोसे छोड़ दें। आपके ससुराल पक्ष से आपको धन लाभ मिलता हुआ दिख रहा है और इस समय अगर आप विवाहित हैं तो आपको संतान की ओर से काफ़ी सुनहरे अवसरों की प्राप्ति होगी या आपके ससुराल पक्ष से आपको कोई बड़ा सरप्राइज भी मिलने वाला है और आपके साहस और पराक्रम में वृद्धि होगी। साहस में काफ़ी प्रबलता आने वाली है। धन संबंधित समस्याओं से भी आपको छुटकारा मिलेगा। धन संबंधित समस्याएं अगर आपके जीवन में चल रही हैं तो उनमें भी आपको इस समय काफ़ी सकारात्मक परिवर्तन दिखाई देने वाला है। धन से जुड़ा मामला भी आपका इस समय शांत होने वाला है। जो विद्यार्थी विदेश जाकर शिक्षा ग्रहण करना चाहते हैं, विदेश में शिक्षा को प्राप्त करना चाहते हैं, उनके लिए कोई अच्छा अवसर भी मिलने वाला है। कोई अच्छा अवसर भी हाथ लग सकता है। आज का दिन आपके लिए मिश्रित रूप से फलदायक रहेगा। अनेकों तरह के मौके मिलेंगे और अनेकों तरह के लाभ होंगे। आपको अजनबियों पर भरोसा करने से बचना होगा और अपनी भावनाओं पर नियंत्रण बनाए रखने की जरूरत होगी। अजनबियों के भरोसे आप कोई कार्य ना करें या कहें अजनबियों को आप इस समय बहुत ही सावधानी से उनको देखने का प्रयास न करें। आप अपनी भावनाओं को नियंत्रण बनाने की अवश्य कोशिश करें। समन्वय की भावना आप बढ़ेंगे। आपको रक्त संबंधित समस्याओं में इस समय कई सुधार देखने को मिलेगा। मित्रों, आपका दिन बेहतर बने। इन सभी दिनचर्याओं के बावजूद अगर आपके जीवन में किसी प्रकार का कोई परेशानी है तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं, हम आपका उपाय जरूर बताएंगे। आज आपका लकी नंबर थ्री रहेगा। लकी कलर आपका रेड रहेगा। आपका दिन बेहतर बने इसके लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी अवश्य लिखें। आपका दिन शुभ हो, मंगलकारी हो। जय मां बिंदुवासिनी।